इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। फेरस टैबलेट में जिंक के साथ फेरस एस्कोबैट और फोलिक एसिड होता है। फोलिक एसिड न्यूक्लियोटाइड बायोसिंथेसिस से लेकर होमोसिस्टीन के रिमिथाइलेशन तक कई शारीरिक कार्यों के लिए आवश्यक है। तीव्र कोशिका विभाजन और वृद्धि की अवधि के दौरान यह विशेष रूप से आवश्यक है। बच्चों और वयस्कों दोनों को स्वस्थ लाल रक्त कोशिकाओं का उत्पादन करने और अनीमिया को रोकने के लिए फोलिक एसिड की आवश्यकता होती है। आयरन पूरे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाता है और लाल रक्त कोशिकाओं को बनाए रखता है, जिससे व्यक्ति ऊर्जावान महसूस करता है और अनीमिया से बचाव होता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, स्वस्थ लाल रक्त कोशिकाओं का उत्पादन करने और अनीमिया को प्रबंधित करने के लिए शरीर को फोलिक एसिड की आवश्यकता होती है। दो, ये शरीर में आयरन के भंडार को बढ़ाने और हीमोग्लोबिन और लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन को बढ़ावा देने में मदद करता है, जो पूरे शरीर में ऑक्सीजन के परिवहन के लिए आवश्यक हैं। तीन, ये फॉर्मुलेशन ऊर्जा के स्तर को बनाए रखने और अनीमिया के प्रबंधन में सहायता कर सकता है। चार, फेरस एस्कोबैट आयरन का एक रूप है, जो आयरन के अन्य रूपों की तुलना में शरीर द्वारा अधिक आसानी से अवशोषित हो जाता है, जिससे अनीमिया का प्रबंधन होता है और शरीर में आयरन के भंडार की पूर्ति होती है। पाँच, जिंक सल्फेट मौलिक जिंक प्रदान करता है, प्रतिरक्षा समर्थन, घाव भरने और समग्र कल्याण को बढ़ावा देने सहित विभिन्न स्वास्थ्य लाभ प्रदान करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।